हेलो मामीज, वेलकम टू हैपी बेबी हैपी माम, तो ये है एक बुक रिव्यू वीडियो, मैंने अभी इवान के लिए तीन बुक्स लिए तो मुझे लगा चलो आपको भी बताती हूँ इन बुक्स के बारे में, क्योंकि रीडिंग हैबिट तो हमें बच्चों में शुभू इवान को बहुत ही जल्दी इंट्रडियूस कर दी थी मतलब दूसरी बुक थी वो लेकिन पंशतन्स स्टोरीज तो जब वो दो साल का था मैंने तभी इंट्रडियूस कर दी इसमें वही सब स्टोरीज है लेकिन पिच्चर के साथ हैं, इंटरेक्टिव बुक है काफी, स्टोरीज तो बच्चों को बहुत जल्दी इंट्रडियूस करें, बहुत जरूरी है, उसके अलावा ये मॉरल स्टोरीज इसमें 19 स्टोरीज हैं, मैं आपको दिखाती हूं इसका इंडेक्स, 19 स्टोरीज हैं इसके अंदर, जिसमें से इवान को मैं 16 स्टोरीज पढ़ा इस तरीके से पिच्चर्स हैं, तो काफी इंटरेक्टिव लगी, मतलब I'm happy कि मैंने सेट पाई किया, ये थोड़ा सा बड़ी एज के हिसाब सी है, लेकिन मैं तो इवान को एक दो स्टोरीज इसकी भी पढ़ा चुकी हूं, इसकी इस ग्रेट इंडियन वारियर्स हैं, उनक कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं इमान को पढ़ाती हूं, अभी तो मैं मॉरल स्टोरीज के उपर हूं, लेकिन अभी धीरे-धीरे दो स्टोरीज पढ़ाई हैं, मैंने उसको इस बुख की, एक तो समराट अशोग के बारे में, एक चंदरबुक्त मौरिया के बारे में, तो मुझे काफी मज़ा आया, तो ये तीनों बुक का सेट है, बहुत अच्छा है, मैं कोशिश करूँगी कि इसका लिंक मुझे एमेज़ान पर मिल जाए, मिलते ही आपके साथ शेयर कर दूँगी, आप भी बाई करिए, आपका बच्चा 4 प्लस है, तो भी ये बुक्स बहुत जादा बेनिफीशल है, और बुक्स बच्चों को इंट्रड्यूस करना, अर्ली एस से ही बहुत बहुत जादा जरूरी है, पढ़ाई बहुत जरूरी है, एजुकेशन बहुत इंपोर्टन है, ये सब आपको पताईए, आप समझदार है, मुझे एतना डिटेल में बताने क जरूरी है, तो चलिए ये थी छोटी सी वीडियो, तीनों बुक्स के बारे में आपको वीडियो कैसे लगी, और मुझे ये भी बताईएगा, मैं किस तरीके का कंटेंट आपके लिए और लेके आओ, मुझे समझ में ने आरे टॉपिक्स वीडियो के, अगर आपकी कुछ फ